नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। एनएसयूआई की बात करें, ऐसी organisation National Students Union of India जो हमेशा छात्र छात्राओं के हित की बात करता है, अगर कहीं भी उनको लगता है कि उन छात्रों के साथ नाइंसाफी होती है तो ये ऑर्गेनाइजेशन हमेशा उनके साथ शाना बशाना खड़ी। जम्मू University की बात करें तो हमेशा सुर्खियों में रहता है और एनएसयूआई ने हमेशा जो अंदर की बातें हैं University की, शायद University जिन्हें छुपाना चाहती है उनको बाहर लेकर, यानी कि उनकी जो भी धांधलियां हैं, एनएसयूआई की जो पूरी टीम है उनको बाहर लेकर आती है। आज भी इन्होंने प्रेस वार्ता की, आइए जाने आज कौन सी बात जो जनता के व्यूवर के सामने लाना चाहते हैं। शायद University के अंदर भी bhai batija vaad chal raha hai. चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या कहना चाहेंगे, हर बार जब भी आप आते हैं University को हमेशा सवालों के कटघरे में खड़ा करते हैं और कहीं ना कहीं University भी अपना पक्ष रखने में विफल रही है। इस बार क्या लेकर आए हैं ये जानना चाहेंगे, हमारी जनता भी इस समय उत्सुक होगी आखिर हो क्या रहा है।
University ऑफ जम्मू तो हमें खुद मौका देती है कि वो ऐसी हरकतों से बाज नहीं आती, और हमारे पास तो वैसे मौके सुनहरे मिल जाते हैं कि University ऑफ जम्मू की धांधलियों को जितना सामने लाया जाए, क्योंकि ये पब्लिक इंटरेस्ट की बात है। ये केवल मेरे और आपके अधिकार नहीं है, ये हमारे आने वाले जो जनरेशन्स हैं उनके साथ भी ये इस तरीके से University ऑफ जम्मू जो है, अ, क-, मतलब कि उनके साथ भी भेदभाव कर सकती है। आपको मैं, अ, थोड़ा ब्रीफ में बताना चाहूँगा पहले कि एक व्यक्ति University ऑफ जम्मू में कंट्रैक्चुअल बेसिस पे लगाया जाता है, उस व्यक्ति को किसी पोस्ट पे नहीं लगाया जाता, कंट्रैक्ट बेसिस पे लगाया जाता है।
कंट्रैक्चुअल बिल्कुल
उसका कॉन्ट्रैक्ट जो है कभी भी खत्म हो सकता था, लेकिन University ऑफ जम्मू की धांधलियां उसको जो है बेहतर पता चल गई, क्योंकि कलाकार आदमी है और कलाकारी से उसने अपने जो है जीवन में एक सबक तो सीख लिया कि मैं University ऑफ जम्मू से कैसे चीज़ें, अ, उन, इनसे ले सकता हूँ। University ऑफ जम्मू ने उसे भद्रवाह कैंपस में रिक्रूट किया और उसके बाद वो वहां से कंट्रैक्ट बेसिस पे ट्रांसफर के बिना ही अटैच हो जाता है कठुआ कैंपस।
जी,
ऐसे लगता है कि कोई जमाई है कि, कि जहां मर्जी आ जाए, नानी घर भी आ जाए, दादी घर भी आ जाए। तो हमदर्दी जो है हर त-, तरह की हमदर्दी उसे मिल रही है।
मैं हमदर्दी दिखाई जा रही
जब 2014 में एक पोस्ट क्रिएट की जाती है, 2014 में कैंपस डेवलपमेंट ऑफिसर की पोस्ट क्रिएट की जाती है, जो आज उससे पहले कभी नहीं थी।
जी,
ये जानबूझ के इरफान गोनी के लिए क्रिएट की जाती है कि इरफान गोनी को कैंपस डेवलपमेंट ऑफिसर बनाया जाए, क्योंकि इरफान गोनी,
जी, इसी को क्यों, और कोई एलिजिबल नहीं है और कोई क्राइटेरिया में नहीं आता कि इन्हीं को क्यों?
क्योंकि, क्योंकि University ऑफ जम्मू को ये लग रहा था कैंपस डेवलपमेंट ऑफ-, ऑफिसर जो है, आप इन्होंने डिजायरेबल लिखा, देखिए आपको मैं बताना चाहता हूँ, मंशा यहां से साबित होती है, minimum 5 year experience of dealing with off site campuses. Off site campuses में ना मैं था, ना आप थे, ना कोई और था, वो तो गोनी था।
इसलिए उसी व्यक्ति के लिए ये एक स्पेशल क्लॉज जो है ऐड किया गया एलिजिबिलिटी में कि गोनी।
इतनी मेहरबानी क्यों इरफान गोनी जी पर, ये भी जानना चाहेंगे।
इरफान गोनी के ऊपर इसलिए इतनी मेहरबानी कि अगर इंसान एक दूसरे इंसान के साथ रहता तो उसको उसकी चोरियां पता रहती हैं।
पर तो ये तो ये तो हमने सियासत में देखा था, अगर किसी नेता की दूसरी पार्टी जो रूलिंग पार्टी होती है उनकी कोई कमजोरी पकड़ती है, डर के मारे दुख के मारे उन्हीं की पार्टी ज्वाइन करते, कल को हमारे ऊपर रेड ना पड़ जाए। पर पहली बार देख रहे हैं University की इतनी मेहरबानी, शायद जरूर कुछ ना कुछ दाल में काला है, या यूं कहें दाल ही पूरी काली है।
असेंबली में सिर्फ आपको लीडर दिखते हैं, सियासत करते हैं, और University ऑफ जम्मी जम्मू जो है ये क्रिएटर हैं सियासत के। ये तो सियासती लोग बैठे हुए हैं। आप एक भी प्रोफेसर बताओ जिसके घर में किसी लीडर का फोटो ना लगा हो। ये तो प्रोफेसर जो है ये पॉलिटिक्स में है, ऑलमोस्ट पॉलिटिक्स में, नाइन्टी परसेंट पॉलिटिक्स में, और ये तो फायदा उठाते हैं राजनीतिक लो, लोगों से। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि कैंपस डेवलपमेंट ऑफिसर सिर्फ गोनी को इसलिए बनाना था क्योंकि गोनी को पता है कि जब University ऑफ जम्मू के वाइस चांसलर मनोज धर साहब जो है रजिस्ट्रार थे, उन्होंने एआर की पोस्ट जो है जब क्रिएट करवाई थी, जब उन्होंने नोटिफाई करवाई थी, तो उन्होंने एक व्यक्ति को विदाउट रिटन क्वालिफाई किए इंटरव्यू में शॉर्ट लिस्ट किया था। क्यों? क्योंकि वो उनका व्यक्ति था। और इरफान गोनी को ये पता था अगर वो एक्सपोज करता तो रजिस्ट्रार साहब जो तब के रजिस्ट्रार मनोज धर साहब थे तो वो वाइस चांसलर नहीं बन पाते। लेकिन उनकी चुप्पी जो है, उनकी चुप्पी का कोई ना कोई रिवार्ड तो देना था। तो मनोज धर साहब जो है पूरी भरपूर कोशिश करते हैं। और जब इनका पेपर और सिलेबस जो है डिसाइड होता है कि रिटन पेपर जो है नौ तारीख को है, ठीक है, और सिलेबस जो है एडवर्टाइज किया जाता है, तो जब गोनी साहब को पता चलता है और भी एस्पिरेंट्स हैं, तो वो उन्हें University के आगे जाके जो है वो करलाते हैं कि आपने मेरे साथ चीटिंग की है, आपने मेरे साथ धोखा किया, मैं सबको एक्सपोज कर दूंगा, क्योंकि इस पोस्ट पे आपने कहा था डिजायरेबल ऑफसाइट कैंपसेस के, तो ये दूसरे कैंपसेस वालों को कैसे मौका दिया। इस पे डिजायरेबल था, कंपल्सर कंपल्शन नहीं थी, ठीक है।
बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल।
और जब वो हो, हो जाता है तो ये क्वैश कर देते हैं रिटन पेपर सिर्फ गोनी के कारण। फिर 2017 में दोबारा से रिटन पेपर की जो है डेट आ जाती है, शॉर्ट लिस्ट करते हैं। और 2017 में जब दूसरे लोग भी क्वालिफाई हो जाते हैं तो ये जो है डर जाते हैं कि अब इसमें होगा क्या, तो ये इस पोस्ट को 2014 से 21 तक लेके खींचते हैं। जब इनको हर ग्राउंड्स पे जो है ये फेल हो जाते हैं कि ये इरफान गोनी को नहीं लगा लगा सकते थे, तो इन्होंने एक जो है इंटरव्यू कमेटी बना दी, जिस इंटरव्यू कमेटी में गोनी साहब के सारे लोग हैं, ठीक है, और इंटरव्यू भी क्वैश किया जाता है, स्क्रीनिंग के लिए बुलाया जाता है। अब जो है सॉरी रिटन टेस्ट जो है क्वैश किया जाता है, अब स्क्रीनिंग के लिए बुलाया जाता है, सिर्फ इंटरव्यू होगा। और, और कोर्ट के आर्डर के तहत ये लोग जो है not suitable थे। कोर्ट हाई कोर्ट ने not suitable थे और हाई कोर्ट के आर्डर की वायलेशन जो है University ऑफ जम्मू करती है और उसको तीन दिन के बाद कैंपसेस डेवलपमेंट ऑफिसर जो है रिक्रूट करती है अगेंस्ट से।
की बात करें वो भी not
एक गेस्टेड ऑफिसर जो है उसको रिक्रूट करती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, सिर्फ उस इसलिए क्योंकि उसकी एलिजिबिलिटी बनाना चाहते थे वो।
तो ऐसे लोगों पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं लगना चाहिए, वायलेशन
कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो लगना चाहिए, लेकिन University ऑफ जम्मू बेखूबी पता है कि रजिस्ट्रार की चेयर पे लगता है, वाई, वाई, वाइस चांसलर के चेयर पे लगता है।
पर ये तो वही बात होगी जितना सत्यपाल मलिक जी ने बाद में भाजपा के जाके पोल खोली थी, ये तो वही लग रही है ना, कहीं ना कहीं डर था कि गोनी साहब इनके जो कारकर्दगी है, जो, जो हिस्सेदारी है, वो कहीं ना कहीं एक्सपोज ना कर लें।
जी जी। अ, देखिए, ये तो हंड्रेड परसेंट है कि यहाँ पे जो है लीडर्स की इंटरफेरेंस भी है। ऐसा नहीं है कि ये केवल University ऑफ जम्मू ही कर रहा है। और मनोज धर तो वैसे भी एक्स-, उनकी टेन्योर एक्सपायर हो चुका है। टेन्योर एक्सपायर होने के बाद वाइस चांसलर कॉम्पिटेंट ही नहीं है कि वो किसी गेस्टेड पोस्ट का इंटरव्यू कंडक्ट करवा सकें, वो कमेटी बना सकें, लेकिन तब भी उन्होंने जो है ये वायलेशन, अ, जो है की है। और हम, हम जो है बार-बार गवर्नर साहब तक भी ये बात पहुंचा चुके हैं कि यहाँ पे इरफान गोनी जो है वो ऑलरेडी डिसाइडेड कैंडिडेट है, इसको अभी के अभी जो है इस इंटरव्यू को रोका जाए जब तक नया वाइस चांसलर ना आए।
जो फोर्टीन ऑफ दिसंबर को होने जा रहा है, उसको आप आज जी
जी जी, फोर्टीन दिसंबर जो है हम यही कहना चाहते हैं कि उसको जल्द से जल्द क्वैश किया जाए उस इंटरव्यू को, ताकि आने वाले समय में जो है जब न्यू वाइस चांसलर आए, एक नई कमेटी बनाए जिसमें फेवरेटिज्म बिल्कुल ना हो और कोई भी व्यक्ति उनमें से हो, लेकिन फेयर सिस्टम से बने, इरफान गोनी ना बने।
बिल्कुल,
अगर इरफान गोनी को ही जा, हाँ, इरफान, अगर आप इरफान गोनी को बता, बनाना चाहते हैं तो यह हम कभी बर्दाश्त ना आज करेंगे ना कल करेंगे।
यानी भाई भतीजा ना हो, ये कहना। अगर आपकी बात पर अब भी गौर या इस इंटरव्यू को नहीं स्थगित किया जाता तो क्या कहेगा एनएसयूआई, आगे क्या इनका रिडक्ट निकलेगा?
रश्मि मैम, वो तो आपको पता ही है एनएसयूआई क्या करेगा, और आपको बे-, अ, मतलब कि पता चल ही जाएगा यूनिवर्सिटी गेट पे कुछ आवाज़ें आ रही हैं।
पर क्या ऐसा क्या है कि आए दिन, अ, सनी जी आपसे बात करना चाहेंगे, जब भी देखो University में बच्चे जो छात्र पढ़ने के लिए जाते हैं, पर आए दिन देखते हैं हम बाहर बैठे होते हैं, आखिर चल क्या रहा अंदर University की हमें भी समझ नहीं आ रही। क्यों छात्र हर रोज नाराज नजर आते हैं, क्यों हर रोज धरने प्रदर्शन होते हैं, क्यों उनका टाइम वेस्ट किया जा रहा है, क्या उनके ऊपर वॉच रखने वाला कोई नहीं है?
देखिए, University ऑफ जम्मू के खिलाफ जो भी बोलता है उसके ऊपर आपको तो पता ही है कि University ऑफ जम्मू के खिलाफ जो जो भी आवाज़ उठाता है उसके एंट्री बैन, एफआईआर, इस तरीके से। लेकिन वो डरते होंगे वो लोग जो उनके पैर पड़ते हैं, हम ना डरते हैं ना हम गलत करते हैं। वो एंट्री बैन करें, एफआईआर लगाएं, हमारे पास कोर्ट है, हमारे पास हमारे साथी हैं, हमारे पास हमारे भाई हैं, हम बेखूब जवाब देना जानते हैं। और आपको याद होगा इंजीनियरिंग मसले में भी उन्होंने किस तरीके से लड़कियों के साथ बदतमीजियां की, तो हमने उसका सबक सिखाया और बाद में हम कामयाब भी हुए। तो इसमें भी कामयाब होंगे, क्योंकि हम हमेशा जब लड़ाई लड़ते हैं हम घर से सोच के आते हैं कि हम जीत के जाएंगे, तो हम जीतने के बिना कभी वापस भी नहीं लौटते। तो ये एनएसयूआई है, ये कोई वो दूसरा छात्र संगठन नहीं है जो अपने घुटने टेक देगा। ये एनएसयूआई छात्र संगठन है जो सड़कों पे भी उतरेगा, लाठी चार्ज भी होगा तो लाठी चार्ज भी खाने के लिए तैयार हैं।
डटे रहोगे आप।
तो ना ऐसे वाइस चांसलर और ऐसे ना रजिस्ट्रार की गुलामी करेंगे अपने, अपने केवल फायदे के लिए, ना पहले किया था ना अब करेंगे।
धन्यवाद सनी जी हमारे साथ। ये थे हमारे साथ एनएसयूआई की पूरी टीम यहाँ पर बैठी, जिस तरह से उन्होंने कहा कि किस तरह से जो कि University के अंदर किस तरह की कारकर्दगी और ये छात्र आए दिन धरना प्रदर्शन आखिर क्यों करते हैं। वही हम बार बार यही कहते हैं, भाई भतीजा चल रहा है, और कहीं ना कहीं जो एनएसयूआई की टीम है, काफ़ी बार हमने इनके धरने प्रदर्शन भी किए, क्योंकि ऐसी चीज़ें शायद जिनको University की एडमिनिस्ट्रेशन छुपाना चाहती है, एनएसयूआई के माध्यम से वो चीज़ें सामने बाहर आती है, एक्सपोज आती है, तो तकलीफ तो होगी। जब आप किसी की दुखती रग पर हाथ रखेंगे, परेशानी तो होना लाजमी। पर आज इन्होंने साफ तौर पर University को ये चेतावनी दी है कि अगर इंटरव्यू जो 14 तारीख को होने जा रहा है, अगर ये स्थगित नहीं किया गया तो एक विकराल रूप के तौर पर प्रदर्शन होगा, जिसकी जिम्मेदारी इन छात्राओं की नहीं बल्कि University एडमिनिस्ट्रेशन की होगी। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।